lockdown के दूसरे दिन lockdown को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए पटना के गली कूचों का मुआयना पटना जिलाधिकारी और पटना एस एस पी उपेंद्र कुमार शर्मा करते नजर आए।
आप लोग कल भी देखे होंगे, कल हम लोग ने कार्रवाई की थी और उसके बाद आज के भी आंकड़े हम लोग देखे कि पूरे देश भर में कितनी लोगों की जानें गई हैं और पॉजिटिविटी आज भी पटना की लगभग अढ़ाई हज़ार के आसपास केस आया है, तो गंभीरता भी बनी हुई है। कल हम लोग मेन रोड पे तो स्ट्रीमलाइन हुआ है सिस्टम, ग्यारह बजे के बाद जो लोग निकल रहे हैं वो लोग आवश्यकता अनुसार ही निकल रहे हैं। ऐसा हम नहीं कहेंगे कि बहुत सारे लोग बिना मतलब का इसका फ्रीडम का फ़ायदा उठा रहे हैं। कल भी हम लोग का एक्सपीरियंस यही था, लेकिन हम लोग आज बाईलेंस में जाके देखना चाह रहे हैं कि जो दुकानें जिनको लिमिटेशन दिया गया है वो दुकानों में बेमतलब लोग समय की सीमा को बांध कर लांग करके ना खोलें। ऐसी शिकायत हम लोगों को कल मिली थी, कंकड़बाग के इलाके से मिली थी कि जितने रिहायशी इलाके किदवईपुरी से मिली थी, कुछ किरा, की, कुछ किराना दुकानें अपनी दुकान खोल के रखते हैं, तो उसको हम लोग चेक करने निकले हैं। अभी ऐसा यहाँ पे दलदली में हम लोग आए थे तो अधिकांश लोगों ने बंद किया हुआ है, एक दुकान खुली पाई गई थी, उसके ऊपर हम लोग एक सौ अट्ठासी में एफ I R भी करेंगे। और बाकी सबसे आप आप लोग के माध्यम से अनुरोध है कि नियम का पालन करें। दस दिन का lockdown जैसे अगर परेशानी है तो अगर ज़्यादा कड़ाई से करेंगे तो दस दिन में निपट जाएगा, अदरवाइज हो सकता है कि इसको आगे बढ़ाना पड़ सके अगर स्थिति स्थिति भयावह होगी तो।
सहयोग की जरूरत है।
बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है लोगों के सहयोग की। और सिर्फ बिहार में ही नहीं, हर जगह इस तरह की कवायद की गई है, तो लोगों का सहयोग बहुत वांछित है।
पटना के गली कूचों का निरीक्षण करने पहुंचे जिलाधिकारी और एस एस पी के सामने ही मौजूद पुलिस अधिकारियों ने बेवजह सड़कों पर घूम रहे लोगों पर जमकर लाठियां चटकाई है। साफ तौर से जिलाधिकारी के साथ साथ एस एस पी ने भी लोगों से अनुरोध किया है कि lockdown के दौरान वो अपने घरों से बाहर बेवजह न निकले। आपको बताते चले कि इस दौरान पटना के दलदली रोड इलाके में खुली कई दुकानों को जिला प्रशासन ने सील भी किया है। इस दौरान जिलाधिकारी ने कई दुकानदारों को चेतावनी भी दी कि अगर वो तय सीमा के बाद अपनी दुकानें खुली रखते हैं तो उनके दुकानों को सील करने की कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। ETV Bharat के लिए पटना से मैं नीरज त्रिपाठी।